Hello friends, welcome to my YouTube channel. And कैसे हैं सभी लोग? आई होप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, हमारे टॉपिक कौन सा चल रहा है? Subject verb agreement का हम लोग पार्ट वन देख चुके हैं, आज हमारा पार्ट टू है। तो देखिए, इसमें हम Subject verb agreement में हम लोग कुछ रूल्स फॉलो कर रहे हैं जो वर्ब के अकॉर्डिंग लगती हैं। तो चलिए, अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें एंड शेयर करें। चलिए अब हम लोग क्लास को देरी ना करते हुए क्लास को स्टार्ट करेंगे। देखिए, ये जितने भी रूल्स आपको कवर करवाए जा रहे हैं, पढ़ाए जा रहे हैं, ये आप ज़रूरी नहीं कि आप बस एसएससी का ही एग्ज़ाम हो या फिर रेलवे के एग्ज़ाम हो या फिर आपके जितने भी ऑल one day exam, ये ऑल one day exam का तो मतलब इसमें आएगा ही, ऑल one day exam को तो फॉलो करेगा ही, साथ में ये टीचिंग्स एग्ज़ाम जितने भी है जैसे यूपी TGT PGT या फिर KVS TGT PGT and primary level या फिर कोई भी अदर स्टेट लेवल जिसमें English grammar आती हैं, तो ये सब के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट रूल्स हैं। इस सब में यही रूल्स पूछे जाते हैं, कहीं और से नहीं बनते। तो आ, आप लोगों को ये चीज़ें बहुत अच्छे से ध्यान में रख लेनी है। आपको सबके बेस के अनुसार पढ़ना, अगर आप ये पढ़ लेते हैं तो कोई सा भी आप एग्जाम देंगे, आप ये सबके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। ठीक है फ्रेंड, तो आप इसको इग्नोर ना करें, आप इनको अच्छे से पढ़ें और अपनी कॉपी बनाएं। ठीक है फ्रेंड, चलिए अब हम लोग क्लास को देरी ना करते हुए क्लास को स्टार्ट करेंगे। देखिए, हमारा आज का जो फर्स्ट रूल है, देख लीजिए क्या है। रूल से हमारा है, अगर नाउन कैसी हो, सिंगुलर हो, फिर उसके बाद ऐड लगा हो प्रीपोजिशन, फिर क्या हो, फिर से सिंगुलर नाउन है तो वर्ब कैसी ऐड होगी, प्लूरल वर्ब ऐड होगी। कैसी वर्ब ऐड होगी, प्लूरल। मतलब वो बात ये कह रहा है कि नाउन कैसा हो, सब्जेक्ट कैसा हो, सिंगुलर हो, फिर उसके बाद में कोई एंड से फिर से दूसरा सब्जेक्ट ऐड हुआ, लेकिन वो भी कैसा सब्जेक्ट हो, सिंगुलर हो, तो उसके साथ हम वर्ब कैसी ऐड करेंगे, प्लूरल, क्योंकि हम यहाँ पे वर्ब की ही बात कर रहे हैं, verb agreement पढ़ रहे हैं कि सब्जेक्ट के अनुसार कैसा वर्ब यूज होगा। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए हम लोग इसका फॉर एग्जांपल देखते हैं। देखते हैं मोहित एंड रोहित। देखिए मोहित भी हमारा क्या है, सिंगुलर, रोहित भी हमारा सिंगुलर सब्जेक्ट है कि नहीं, बिल्कुल ये भी हमारा सिंगुलर सब्जेक्ट है, रोहित भी हमारा सिंगुलर सब्जेक्ट है। इनको जोड़ा किससे गया है, कनेक्ट किससे किया गया है, एंड से। ठीक है, तो क्या हो गया, मोहित एंड रोहित। अब यहाँ पे सब्जेक्ट कैसे लगे, क्योंकि यहाँ पे सिंगुलर तो हैं लेकिन कितने हैं, दो हैं, ये भी बात है, और ऐड किससे किया गया है, एंड से। तो ये बात उन्होंने कहा है कि अगर दो सब्जेक्ट एंड से जुड़े हैं, वो भी सिंगुलर हो, तो उनके साथ वर्ब कैसी ऐड होगी, प्लूरल। तो यहाँ पे हैव बिल्कुल राइट है। उसके बाद हैव के साथ आप जानते हैं, हैव के साथ वर्ब की कौन सी फॉर्म आती है, वर्ब की हमेशा थर्ड फॉर्म आती है। ठीक है, क्योंकि ये हमारा कैसा है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है।
तो यहाँ पे हम क्या लग जाएगा, हैव कंप्लीटेड। अब यहाँ पे जो देयर आया है, देयर किसके अकॉर्डिंग आया है, इन दोनों के अकॉर्डिंग आया है, क्योंकि ये हमारा कैसा है, प्लूरल है, मोहित एंड रो-, मोहित एंड रोहित, ये मतलब क्या है, दो हैं, तो इसके लिए हम हिज ना यूज करके क्या यूज करेंगे, देयर, क्योंकि एक से ज़्यादा है। ठीक है, तो ये हमारा जो पजेसिव केस है क्या यूज होगा, their work. Mohit and Rohit ने ये काम को क्या कर लिया है, ख़त्म कर लिया है। ठीक है फ्रेंड, बात क्लियर हुई ना? तो हमारा रूल फॉलो कर रहा है कि नहीं, बिल्कुल कर रहा है, क्योंकि सब्जेक्ट दोनों ही सिंगुलर है, एंड से ऐड भी है, और उसके साथ हम वर्ब कैसे ऐड करेंगे, प्लूरल वर्ब यूज करेंगे। देखिए नेक्स्ट हमारा एग्जाम्पल देख लीजिए। नेक्स्ट है a boy and a girl, दोनों देखिए सिंगुलर है ना, ए बॉय भी सिंगुलर है, ए गर्ल भी सिंगुलर है। तो a boy and a girl love each other, अगर यहाँ पे ये होता है ए बॉय, ठीक है, और इतना ना होता तो हम यहाँ पे क्या ऐड करते, इसके अनुसार हम वर्ब कैसे लगाते हैं, यहाँ पे लगा देते लव्स, ऐसा ऐड हो जाता है क्योंकि सिंगुलर है। लेकिन यहाँ पे एक बॉय और मतलब कि एक लड़का और एक लड़की की बात हो रही है, एक मतलब ये भी सिंगुलर है, ये भी सिंगुलर, लेकिन बन के, के दोनों मिल के क्या बन गए, प्लूरल बन गए। ठीक है, एंड से ऐड होके तो ये क्या बन गए, अब यहाँ पे वर्ब कैसी आई है, प्लूरल वर्ब आई है। लव हमारा क्या है, plural verb. Each other, each other means क्या होता है, एक दूसरे, मतलब एक लड़का और एक लड़की एक दूसरे को प्रेम करते हैं। ठीक है फ्रेंड, तो ये हमारे क्या हो गए, ये रूल्स आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा कि एक सब्जेक्ट हो और एक सब्जेक्ट और उसके बाद एंड हो, फिर दूसरा एक सब्जेक्ट जो कि दोनों सिंगुलर नाउन्स हैं और साथ में कैसी वर्ब यूज लेंगे, वो हमेशा प्लूरल वर्ब लेते हैं। ठीक है फ्रेंड, बात क्लियर हो गई ना। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट रूल की तरफ चलेंगे, देख लेते हैं नेक्स्ट रूल हमारा क्या है। देखिए नेक्स्ट रूल हमारा ये कह रहा है कि आर्टिकल्स पजेसिव केस, ठीक है, articles possessive case adjective singular noun, चाहे मतलब कैसा हो, आर्टिकल लगा हो या पजेसिव नाउन्स लगा हो या फिर कोई भी एडजेक्टिव से यूज हुआ हो, उसके साथ क्या हो, सब्जेक्ट कैसा हो, सिंगुलर। ठीक है, सब्जेक्ट कैसा हो, सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर हो और मतलब उसके साथ एंड फिर उसके बाद सब्जेक्ट कैसा हो, सिंगुलर। मतलब इसमें ये बात कही गई है कि अभी तक हम क्या देख रहे थे कि एक हमारा क्या आ रहा था, एक हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर आ रहा था, फिर दूसरा भी सब्जेक्ट सिंगुलर आ रहा था, उसके साथ किससे ऐड होता था, एंड से ऐड होता था। ठीक है, तो उसके साथ हम क्या लगाते थे, प्लूरल वर्ब लगाते थे। लेकिन यहाँ पे अगर कोई एडजेक्टिव दे दिया गया है, उसके पहले ये दोनों ए, एक सिंगुलर नाउन और एंड से जुड़े हुए एक सिंगुलर नाउन के पहले अगर कोई एडजेक्टिव दे दिया गया है या फिर कोई पजेसिव केस दे दिया गया है या फिर कोई मतलब कि आर्टिकल दे दिया गया है। तो इनके पहले हम क्या लगाएंगे, अगर इससे ऐड कर दिया गया है तो जो वर्ब आएगी किसके अकॉर्डिंग आएगी, सिंगुलर वर्ब आएगी। ठीक है, कैसी, सिंगुलर वर्ब हमेशा यूज होगी। अब यहाँ पे प्लूरल वर्ब यूज नहीं होगी फ्रेंड, क्या है, प्लूरल वर्ब यहाँ पे यूज नहीं होगी। ठीक है, देखते हैं। तो ये चीज़, ये जो हम रूल्स बता रहे हैं इनको आपको याद करना पड़ेगा, क्योंकि बिना याद किए हुए ये चीज़ें आप नहीं कर सकते हैं कि आप बस एक बार पढ़ लें और उसके बाद अगर सेंटेंस आ गए तो आप कर लेंगे, ऐसा नहीं है। आपको ये, ये सारी चीज़ें रटनी पड़ेंगी, ये रूल्स आपको माइंड में रखना पड़ेगा, तब जाके आप ये सेंटेंस कर पाएंगे। देखिए फॉर एग्जांपल इसके देखते हैं, जैसे क्या है, the principal and honour was there. अब देखिए यहाँ पे प्रिंसिपल के पहले क्या आ गया है, एक आर्टिकल। अगर यहाँ पे होता प्रिंसिपल एंड ऑनर, क्या होता है, प्रिंसिपल एंड ऑनर, यहाँ पे किसकी बात हो जाती है कि एक प्रिंसिपल है एक ऑनर है, ठीक है, वहाँ थे। लेकिन यहाँ पे एक ही लोग की बात की जा रही है, द प्रिंसिपल एंड ऑनर, मतलब कि वही प्रिंसिपल है वही क्या है, ऑनर है। तो यहाँ पे द क्या क्या हो गया, यहाँ पे आर्टिकल लग गया है। तो इसके पहले अगर आर्टिकल लग जाए तो उन्होंने कहा है कि आर्टिकल लग जाए और एक क्या हो, नाउन कैसा सिंगुलर है, ये भी नाउन सिंगुलर है, एंड से ऐड जुड़ा हुआ भी है, तो हम सब वर्ब कैसे लेंगे, हमेशा सिंगुलर लेंगे। तो देखिए वहाँ पे वर्ब क्या ली गई है, सिंगुलर ली गई है ना, बिल्कुल यही चीज़ें ध्यान में रखनी है कि वर्ब कैसी हो, वर्ब यहाँ पे कैसी है, सिंगुलर, नाउन कैसी है, नाउन दोनों सिंगुलर हैं और वो एंड से जुड़े हुए भी हैं, और उसके साथ में सबसे पहले क्या ऐड कर दिया गया है, आर्टिकल से। यहाँ पे आर्टिकल्स हो जाए या फिर कोई एडजेक्टिव ऐड हो जाता या फिर कोई पजेसिव ऐड मतलब कि एडजेक्टिव यूज होता तो वो भी क्या हो जाते सब, ये सब बन जाते हमारे। वर्ब कैसी ली जाती है, सिंगुलर वर्ब ली जाएगी। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट रूल्स, नेक्स्ट एग्जांपल देख लेते हैं। My uncle and guardian has taken care of me, है ना। देखो वो क्या कह रहा है कि मेरे जो चाचा हैं वही मेरे गार्जियन हैं, जो मेरी बहुत ज़्यादा केयर करते हैं। मेरे जो चाचा हैं वही, वो मतलब जो चाचा की बात कर रहा है वो अपने चाचा की बात कर रहा है कि वही मेरे चाचा भी हैं और वही मेरे गार्जियन हैं, क्योंकि वो मेरी बहुत ज़्यादा केयर करते हैं, है ना। तो यहाँ पे जो माई आया है तो पजेसिव एडजेक्टिव है। क्या है ये, पजेसिव एडजेक्टिव है, है ना, कि मेरे चाचा। ठीक है, तो यहाँ पे पजेसिव एडजेक्टिव आ गया, ठीक है, और उसके साथ क्या आ गया, सिंगुलर नाउन आ गया, फिर दूसरा भी सिंगुलर नाउन आ गया और जुड़ा किससे है, एंड से। तो हम इसके साथ अब क्या, कौन सी वर्ब लेंगे, हमेशा सिंगुलर लेंगे। अगर यहाँ पे माई ना लगा होता, माई अगर कटिंग होता तो यहाँ पे अंकल एंड गार्जियन हो जाता, हैव यहाँ पे क्या लग जाता, हैज की जगह हैव लग जाता। ठीक है, तो ये दोनों चीज़ें क्लियर हो रही हैं ना। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रूल है, ये आपको पेड बैच में भी ऐसे रूल्स आपको नहीं मिलेंगे जो आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जा रहा है, तो आप इनको इग्नोर बिल्कुल ना करें। ठीक है फ्रेंड, चलिए अब हम लोग देखते हैं नेक्स्ट रूल को। ये चीज़ें बहुत अच्छे से आप लोग क्लियर कर लीजिए। देखिए, देख लीजिए ये रूल सब देख लीजिए। इससे क्या है, आर्टिकल लगा हो या फिर एडजेक्टिव लगा हो, क्या है आर्टिकल या एडजेक्टिव प्लस क्या है एंड फिर एडजेक्टिव, मतलब एक आर्टिकल लगा दिया जाए। एक मिनट देखिए, कह रहा है कि आप पहले सबसे पहले क्या लगा दें, आप एक आर्टिकल यूज कर लें, फिर क्या लगा दें एडजेक्टिव, फिर एंड, फिर एडजेक्टिव। अभी तक ये एडजेक्टिव की जगह क्या यूज होता था, नाउन यूज होता था, होता था ना। एडजेक्टिव की जगह हम लोग क्या यूज करते थे, नाउन यूज करते थे, है ना, नाउन यूज करते थे ना। हाँ, लेकिन अब हम यहाँ पे नाउन ना यूज करके क्या करेंगे, एक एडजेक्टिव को दूसरे एडजेक्टिव से जोड़ने के लिए क्या लगा देंगे, एंड लगा देंगे। उसके बाद अब आएगा सिंगुलर नाउन। आर्टिकल भी लगा होगा, एडजेक्टिव, दो एडजेक्टिव एंड से जुड़े होंगे, उसके बाद एक सिंगुलर नाउन आ जाएगा। तो वर्ब कैसी होगी, वर्ब भी हमारी सिंगुलर काउंट की जाएगी। ठीक है, देखिए आप एग्जाम्पल से ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो जाएगी ये बात, देख लीजिए। जैसे क्या है, ए ब्लैक एंड वाइट। देखिए ए हमारा क्या है, ए हमारा है आर्टिकल, क्या है ये बन गया आर्टिकल, और ब्लैक और वाइट ये दोनों क्या है एडजेक्टिव, जुड़े किससे हैं, एंड से जुड़े हैं। ठीक है, ब्लैक, ब्लैक एंड वाइट क्या है, एडजेक्टिव तो है, काला एंड सफ़ेद। ठीक है, तो राइट हमारा क्या है, राइट हमारा है नाउन, वो भी कैसा है, सिंगुलर नाउन। तो इसके अकॉर्डिंग हम जो वर्ब लगाएंगे कैसे, सिंगुलर। इज हमारा क्या है, सिंगुलर के लिए यूज होता है, बिल्कुल, तो सिंगुलर वर्ब यूज होगी। बात क्लियर हो रही है कि नहीं? बिल्कुल समझ में आई बात ना। तो देखिए यहाँ पे दो एडजेक्टिव दे दिए गए हैं, एक आर्टिकल्स उनको, एक आर्टिकल्स भी उनके पहले लगा दिया गया, जैसा रोल है बिल्कुल वैसा एग्जाम्पल आपको दिया जा रहा है। ठीक है, a black and white, a black and white rat is running in my house. ठीक है, आप देखिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लीजिए। अब जैसे इसमें दे दिया जाए ब्रेड एंड बटर, दो एडजेक्टिव है ना, ब्रेड एंड बटर। इसी तरीके देखिए वो तो उसके रूल के अकॉर्डिंग था, अब इस, इसको देखिए bread and butter, bread and butter देखा जाए तो क्या है, is my father, is my brother's favourite breakfast. मतलब अब ये दोनों हैं तो अलग-अलग चीज, ब्रेड एंड बटर, लेकिन उसके भाई के दोनों ही फेवरेट हैं, दोनों ही फेवरेट, मतलब एक लोग की बात की जा रही है यहाँ पे। यहाँ पर ब्रेड एंड बटर की तो बात की जा रही है, लेकिन किसको, एक लोग को पसंद है, मेरे भाई को पसंद है, मतलब मेरे भाई को ये फे-, फेवरेट ब्रेकफास्ट, फेवरेट नाश्ता है। तो यहाँ पर ब्रेड एंड बटर को ना सब्जेक्ट मान के कि हमने किसको माना, माय ब्रदर्स को, तो इसके अकॉर्डिंग हमने क्या लगा दिया, इज, ठीक है। और दूसरी तरीके से देखिए, rice and curry is popular dish, rice and curry ये दोनों साथ में ही इनको ऐड किया गया है, ठीक है। इनको दोनों को एक सब्जेक्ट बना लिया गया है, राइस एंड करी, तो उसके अकॉर्डिंग हम क्या क्या कहा गया, क्योंकि एक ये पॉपुलर डिश माना गया है, मतलब एक ये रेसिपी मानी गई है, डिश माना गया है, खाने की चीज़ मानी गई है, तो एक में ही दोनों की तुलना करेंगे। तो इसके लिए हम क्या लगाएंगे, सब्जेक्ट, सब्जेक्ट इसको एक मान लेंगे, ठीक है, सिंगुलर मान लेंगे, उसके अकॉर्डिंग हम सब्जेक्ट वर्ब कैसे लगाएंगे, सिंगुलर। इसी तरीके क्या है, फायर एंड वाटर, देखा जाए तो आग एंड पानी अलग है, है कि नहीं, बिल्कुल अलग। तो do not agree different class, है ना। तो अब देखिए यहाँ पे फायर एंड वाटर मतलब अलग अलग क्लास को सहमति नहीं करता है, ठीक है। Do not है, यहाँ पे क्या आना चाहिए, डज not अगर आएगा तो रॉन्ग हो जाता। अगर यहाँ पे ये कह दिया जाता fire and water does not agree, बस इतना कर दिया जाता और डिफरेंट क्लास ना दिया जाता तो यहाँ पे डज यूज हो जाता, लेकिन यहाँ पे क्या यूज हुआ है, do use करेंगे, ठीक है। इसी तरीके क्या है, देख लीजिए, ये जो एग्जाम्पल दे रहे हैं इसी बिल्कुल ऐसे ही बिल्कुल आपके एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। जैसे क्या है, gold and silver are precious metals. Metals कैसे हैं, बहुत कीमती मेटल्स हैं, तो यहाँ पे क्या लगा दिए, आर. इस सेंस के अकॉर्डिंग यहाँ पे ज़्यादातर हम क्या यूज करेंगे, वर्ब यूज करेंगे। कैसे, सेंस, सेंस के अकॉर्डिंग। प्रीशियस बहुत कीमती मेटल्स हैं, गोल्ड एंड सिल्वर, तो दोनों की बात की जा रही है, अलग-अलग बात की जा रही है। द नॉवलिस्ट एंड पोएट, अब देखिए यहाँ पे द आर्टिकल यूज हुआ है ना, बिल्कुल। अब नॉवलिस्ट एंड पोएट एक लोग की ही बात की जा रही है, इसीलिए द हम इसके पहले लगा दिए हैं, ठीक है। तो क्या अगर यहाँ इसके पहले क्या आ जाता, द नॉवलिस्ट लिख दिया जाता और द पोएट भी लिख दिया जाता, तो यहाँ पे दोनों अलग-अलग की बात हो जाती, नॉवलिस्ट एंड अलग पोएट की बात हो जाती, तो यहाँ पे वर्ब क्या लग जाता, आर. लेकिन यहाँ पे आर हम नहीं लगाएंगे क्योंकि द नहीं लगा है, ठीक है। आर इसलिए नहीं यूज होगा क्योंकि द नहीं लगा है, ये एक लोग की बात की जा रही है, इसलिए वर्ब कैसे लगाएंगे, सिंगुलर, क्योंकि भाई सिंगुलर सब्जेक्ट है तो सिंगुलर वर्ब भी लगेगी। बात क्लियर हो गई ना, बिल्कुल। तो ये थे हमारे कुछ रूल्स जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट रूल हैं, ठीक है। आज हम लोगों ने देखिए इकट्ठा रूल पढ़ लेंगे तो आपको भी बाउंस जाएगा और मुझे तो कोई दिक्कत नहीं है पढ़ाने में, मैं तो एक दिन में भी इसको कवर कर सकती हूँ, लेकिन आप लोगों को ज़्यादा दिक्कत होगी तो आप जितना अच्छे से पढ़ेंगे, जितना कवर करते हुए धीरे-धीरे पढ़ेंगे, उतना ज़्यादा अच्छा क्लियर समझेंगे। देखिए आज हमने जो रूल पढ़ा है, क्या पढ़ा है, कहाँ से पढ़ा है आज हम लोगों ने रूल? यहाँ से पढ़ा है कि सिंगुलर नाउन एंड एंड मतलब कि एक सिंगुलर नाउन हो दूसरा सिंगुलर नाउन को एंड से जोड़ तो उसके साथ वर्ब कैसे लगेगी? प्लूरल लगेगी, ठीक है। और दूसरा रूल हमने क्या पढ़ा है कि सिंगुलर नाउन दूसरा भी सिंगुलर नाउन से जुड़ा तो है लेकिन उसके साथ क्या लग जाए, पहले आर्टिकल या कोई पजेसिव एडजेक्टिव लग जाए तो उसमें वर्ब कैसी लगेगी, सिंगुलर ऐड होगी। ये वाला रूल पढ़ लिया। तीसरा रूल हमने क्या पढ़ा कि कोई आर्टिकल या एडजेक्टिव और दो एडजेक्टिव लगे हुए हैं एंड से जुड़े हैं या फिर उसके पहले एक आर्टिकल लगा हो तो उसके साथ जो नाउन आएगी कैसी आएगी, सिंगुलर आएगी। ये वाला पढ़ लिया। और कुछ और अदर एग्जाम्पल भी जान लिए हैं जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट होते हैं, जो एग्जाम में आपसे बिल्कुल ऐसे ही मतलब कि बेहू पूछ लिए जाते हैं, तो आप लोगों को बिल्कुल याद रख लेना है। फिर नेक्स्ट टर्न में हम और भी रूल लेके कवर करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें एंड शेयर करें। और ये कॉपी ज़रूर कर लीजिए, इसको नोट डाउन कर लीजिए ताकि आपको ये चीज़ें दोबारा से ना लिखनी पड़े, ना पढ़ना पड़े। अगर आप नोट डाउन नहीं कर पा रहे हैं या तो फिर ये वीडियो को दो से तीन बार देखिए तो आपको ये चीज़ें बिल्कुल से क्लियर हो जाएंगी। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए चलिए फिर अब हम लोग क्लास को ओवर करेंगे। तो चलिए, थैंक यू सो मच।